तो सद्गुरु, क्या आपने बहुत कम उम्र में ही योग शुरू कर दिया था?
उम्र कम थी का क्या मतलब? मैं जवान हूँ। जब मैं जिम करता था, करीब सात साल तक, मैं दौड़कर नारियल पेड़ पर चढ़ सकता था।
आपको ये रास्ता किसने दिखाया?
मैंने आपसे कहा ना, मैं एक कीड़ा रहा हूँ।
शायद आप एक खुले खुले पंछी की तरह हैं।
अरे, चिड़िया के पास छोटा सा दिमाग होता है, मेरे पास एक इंसानी दिमाग है। भूखे आदमी की कोई सभ्यता नहीं होती, कोई नैतिकता नहीं होती।
हाँ हाँ।
क्या हम ऐसी दुनिया बनाना चाहते हैं?
आइए जैविक खेती के बारे में बात करते हैं।
अगर पूरा देश जैविक खेती करने लगे तो हमारा भोजन उत्पादन अभी का सिर्फ 25 प्रतिशत रह जाएगा। आपको क्या लगता है कि इससे कितने लोग मरेंगे?
हाय सद्गुरु, प्लीज़ हमें उस जगह के बारे में बताइए जहाँ हम जा रहे हैं।
आ, हम उस खेत में जा रहे हैं जहाँ वो पेड़ों पर आधारित खेती करते हैं। हाँ, और आप देख सकते हैं कि कुछ ही वर्षों में ज़मीन में कितना सुधार हुआ है।
मुझे आश्रम में बहुत से युवा नजर आ रहे हैं।
सिर्फ युवा ही हैं, सभी युवा हैं।
बचपन से ही मैंने अपने आसपास के लोगों को ये कहते सुना है कि योग और आध्यात्म ऐसी चीजें हैं जिन्हें आपको रिटायरमेंट के बाद या अपने जीवन के अंत में करना चाहिए। पर ईशा फाउंडेशन में मैंने बहुत सारे युवा लोगों को देखा है, इसकी वजह क्या है?
आध्यात्म तब नहीं किया जाता जब आप किसी चीज के काबिल ना रहें। ये जीवन की शुरुआत में ही किया जाना चाहिए।
पर अक्सर ये कहा जाता है कि हमें अपने जीवन का भौतिक या बाहरी हिस्सा जीने के बाद, बहुत बाद आध्यात्म में उतरना चाहिए।
देखिए, ये उस छवि के कारण है जो लोगों ने अध्यात्म की बनाई है। मानो अध्यात्म जीवन के खिलाफ हो। मुझे बताएं, मान लीजिए जो भी आपके पास है, आपका फोन या आपकी मोटरसाइकिल, जितना ज्यादा आप उनके बारे में जानते हैं उतना ही बेहतर आप उन्हें चला सकते हैं, है ना? यही आपके जीवन के साथ क्यों नहीं है? जितना ज्यादा आप इस इंसानी सिस्टम के बारे में जानेंगे उतना ही बेहतर आप इसे चला पाएंगे।
सद्गुरु, मेरे मन में एक सवाल था जिसका जवाब मुझे कभी नहीं मिला। वो प्रश्न है, जब मैं महाभारत देखता था तो एक कहावत थी कि सब पहले से तय होता है, जो तय है उसे कोई बदल नहीं सकता या फिर किस्मत को कोई नहीं बदल सकता।
विधि का विधान कोई नहीं बदल सकता।
दूसरी ओर वे हमेशा कहते थे कि जीवन आपके हाथ में है, आपको इसे बनाने के लिए काम करना चाहिए या आपका कर्म है। तो मुझे ये दोनों बातें एक दूसरे से उल्टी लगती हैं।
No, no, no.
ऐसा किसी ने नहीं कहा। ये सब हारे हुए हैं। जीवन में हारे हुए लोग ऐसे समझाते हैं। क्या कृष्ण हारे हुए दिखते हैं? उन परिस्थितियों में उन्होंने हर संभव कोशिश की। कई चीज़ें उनकी योजना के हिसाब से नहीं हुई, पर बात यह है कि उन्होंने वो सब किया जो वो कर सकते थे।
तो उन शिक्षाओं के बारे में आप क्या कहेंगे जो कहती हैं कि सब कुछ पहले से तय है?
देखिए, वो बातें हारे हुए लोग कहते हैं, जिनके पास ज़िंदगी में दिखाने के लिए कुछ नहीं होता। आप अपनी विफलताएँ स्वीकार कर बेहतर नहीं करना चाहते। आप विफलताओं की वजह बताना चाहते हैं। ओ, वजह, आप जीवन में सफल नहीं हो पाएँगे।
तो आपका मतलब है कि सब कुछ कर्म से तय होता है?
No, no, no.
कर्म यानी ये आपने किया है। हाँ, जब आप कहते हैं, मेरा जीवन मेरा कर्म है तो आप कह रहे हैं, मेरा जीवन मैंने बनाया है। ये जीने का सबसे गतिशील तरीका है, पर अब लोगों ने इसे तोड़ मरोड़ कर ये रूप दे दिया है, अयो कर्म। कर्म कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको विरासत में मिलती है। कर्म वो है जो आप अभी कर रहे हैं। तो जीवन आप पर क्या फेंकता है, यह हमेशा आपकी पसंद नहीं होती, पर आप उससे क्या बनाते हैं, क्या करते हैं, यह आप पर है। मान लीजिए एक मोड़ है, है तो है, पर आप उसे कैसे संभालते हैं वो पूरी तरह से आप पर है। मान लीजिए कि कोई व्यक्ति इस मोड़ पर क्रैश कर जाता है। अब वो कहे मोड़ मुश्किल था, ऐसा नहीं है, आप मोड़ पर चलना नहीं जानते थे, बस यही है। जीवन के हर पहलू के साथ ऐसा ही है। कर्म का यही अर्थ है, यह आपकी करनी है। अगर आप सफल हुए तो वजह आप हैं, अगर आप असफल हुए तो भी वजह आप हैं। यही बस एक संस्कृति है जिसने जीवन को ऐसे देखा है। बाकी हर जगह वो कह रहे हैं भगवान सब कुछ करता है। अगर भगवान सब कुछ कर रहा है तो आप यहाँ क्यों हैं?
तो सद्गुरु, क्या आपने बहुत कम उम्र में ही योग शुरू कर दिया था?
उम्र कम थी का क्या मतलब? मैं जवान हूँ, तुम बूढ़े हो गए। हूँ जब मैं 11-12 वर्ष का था तब मैंने योग अभ्यास शुरू कर दिया था, और साथ ही जब मैं 14-15 वर्ष का था तब से मैं जिम जाता था, करीब सात साल तक रोजाना।
योग और लचीलेपन के अलावा क्या आपने भार उठाना और शक्ति बढ़ाने या मसल बनाने जैसी कसरतें भी की?
वैसा जिम नहीं, मैंने ये पक्का किया कि मैं बहुत लचीला और मजबूत हूँ। मैं एक नारियल के पेड़ पर दौड़कर चढ़ जाता था, मैं वैसा था। तो इसलिए मेरे लिए ताकत और लचीलापन बड़ी मांसपेशियों से ज़्यादा महत्वपूर्ण थे। तो मैंने खुद को काफ़ी फिट रखा।
मैं भी काफी समय जिम में बिताता हूँ, खुद पर मेहनत करता हूँ।
आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, मैं देख ही रहा हूँ।
<laughs>
तो हम यहाँ इस जगह पर हैं और अब सद्गुरु हमें यह बताने जा रहे हैं कि
पेड़ों पर आधारित खेती और इससे मिट्टी को क्या फ़ायदा होता है?
पेड़ों पर आधारित खेती। हाँ, मेरे लिए सब एक ही बात है क्योंकि
हाँ हाँ क्योंकि आप ए थ्री ट्वेंटी हैं। आप नहीं जानते कि मिट्टी क्या है और धरती क्या है।
<laughs> मेरे लिए सब कुछ एक ही है। खेती का अर्थ है पेड़ और फूल। हम खेती में यही करते हैं ना, हम पेड़ लगाते हैं। पर पेड़ों पर आधारित खेती क्या होती है? खेती पेड़ के बारे में, पौधों के बारे में ही होती है।
देखिए, अभी महत्वपूर्ण बात यह है कि भारत की मिट्टी और विश्व की मिट्टी के साथ ये हो रहा है कि जैविक या ऑर्गेनिक सामग्री खत्म हो रही है, क्योंकि साल दर साल आप फ़सल काट रहे हैं, आप बहुत कीटनाशक डाल रहे हैं, आप पेस्टिसाइड डाल रहे हैं, फर्टिलाइज़र डाल रहे हैं, पर आप जैविक सामग्री नहीं डाल रहे। जैविक सामग्री क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जीवन की पूरी प्रक्रिया सूक्ष्म जीवों की गतिविधि की वजह से होती है। आप भी, आप एक बॉडी बिल्डर हैं, पर 60 प्रतिशत हम्म, आपके शरीर का 60 प्रतिशत हिस्सा सिर्फ़ सूक्ष्म जीव है।
हाँ।
क्या आप जानते हैं? केवल 40 प्रतिशत आपके वंश की सामग्री है। आपके भीतर 60 प्रतिशत सिर्फ़ माइक्रोब्स या सूक्ष्म जीव हैं। तो आप जो खाना खाते हैं उनकी मदद के बिना आप उसे पचा भी नहीं सकते। इसी तरह यहाँ मिट्टी में जो भी पोषक तत्व हैं, पौधे उसे सीधे ऐसे ही नहीं ले सकते। पौधों को माइक्रोब्स के साथ लेन देन करना पड़ता है। तो उन्हें हवा से कार्बन पकड़कर, कार्बन शर्कराएँ बनाकर उन्हें यहाँ भेजना पड़ता है और फिर अपनी ज़रूरत के हिसाब से लेन देन करना पड़ता है।
So this is a very sophisticated marketplace in the soil. A handful of soil.
तो ये मिट्टी में एक बहुत ही जटिल बाज़ार है। मुट्ठी भर मिट्टी में सात से दस अरब जीव होते हैं। तो अभी हमने ये किया है कि पेड़ों का उपयोग करके हरे पत्ते के रूप में जो भी सामग्री होती है, हम उसे काट कर उसे लगातार मिट्टी में डाल देते हैं। और कुछ जानवर भी हैं, उन जानवरों का गोबर भी मिट्टी में चला जाता है। अब देखिए, ऐसा नहीं है, शायद दो ढाई महीने से बारिश, शायद दो ढाई महीनों में बारिश नहीं हुई है। पर आप देखिए, शायद ऐसा कभी ना किया हो। बस यहाँ खोदें, मैं आपको बता रहा हूँ। क्या ये अभी भी गीला है?
हाँ हाँ, ये गीला है, ये गीला है।
वो देखिए, उस तरफ़ देखें, वो उपजाऊ मिट्टी है, ठीक है? क्योंकि वो हमेशा पत्ते से इस तरह ढकी रहती है।
क्या ऐसा ही होना चाहिए?
हाँ, ये अच्छा है।
जब हम खेत जाते हैं तब हमें खेत पत्तों से ढके हुए नहीं दिखते।
हाँ, क्योंकि वो खेतों को मार रहे हैं,
नहीं, पर अगर पत्ते ज़मीन पर गिर जाएँ,
वो उन्हें हटा देते हैं।
वो झाड़ू लगा देते हैं।
नहीं, क्योंकि पत्ते ही नहीं हैं। पत्ते कैसे होंगे? कोई पेड़ ही नहीं है।
आप हवाई सफ़र करते हैं? क्या आपने कभी भारत में हवाई सफ़र किया है?
हाँ, हमेशा करता हूँ।
आपने किसी भारतीय एयरलाइन में सफ़र किया है?
हाँ हाँ।
तो जब आप उड़ान भरते हैं तो शायद पायलट नीचे नहीं देख सकता।
नहीं देख सकते।
पर आप नीचे देखें तो पश्चिमी घाट और देश के उत्तर पूर्वी हिस्से को छोड़कर पूरा देश भूरे रेगिस्तान जैसा दिखता है।
Feel the soil is different.
यह जीवन से भरा है। अगर आप यहाँ की जैविक सामग्री को 8 से 10 प्रतिशत तक बढ़ा दें, अभी शायद ये 3 से 4 प्रतिशत के आसपास है।
ये तीन से चार प्रतिशत है।
हाँ, अगर आप इसे 8 से 10 प्रतिशत कर दें तो आपकी सिंचाई की ज़रूरत अभी के मुकाबले घटकर 30 प्रतिशत रह जाएगी। यानी अगर आप 100 लीटर पानी इस्तेमाल कर रहे हैं तो 30 लीटर पानी से वही काम हो जाएगा। अगर आप इसे 12 से 15 प्रतिशत तक बढ़ाते हैं तो 10 से 15 प्रतिशत पानी से सिंचाई हो जाएगी। तो जरा सोचिए, भारत का चौरासी प्रतिशत पानी खेती के लिए उपयोग किया जाता है।
If you bring it down to even 20, 25 percent of what it is,
अगर आप इसे 20-25 प्रतिशत तक ले आएँ तो हर चीज के लिए पर्याप्त पानी होगा। अभी हम जमीन को जोतकर खुला छोड़ देते हैं। ये ऐसा है जैसे हम अपनी त्वचा को छीलकर धूप में खड़े हो जाएं, आप चिल्लाने लगेंगे, जमीन भी चिल्ला रही है, लोग नहीं सुनते, बस यही है।
तो आप कह रहे हैं कि एक ही उपाय है कि अधिक पेड़ लगाए जाएं?
नहीं नहीं, सिर्फ पेड़ ही नहीं, ऐसा करने के कई तरीके हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि जमीन को जुताई के बाद खुला करके धूप में खुला नहीं छोड़ देना चाहिए। उस पर कुछ होना चाहिए, घास होनी चाहिए या फसल होनी चाहिए, कुछ प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस होनी चाहिए। तो ये पत्ते सिर्फ पेड़ों से नहीं आए हैं, वो कवर फसलें लगाते हैं और बस उन्हें काट कर उन्हें यहीं वापस डाल देते हैं।
so with this, the yields have gone up significantly. For farmers within uh,
तो ऐसा करने से पैदावार काफी बढ़ गई है। लगभग पाँच से सात वर्षों में कई किसान 300 से 800 प्रतिशत अधिक पैसा कमा रहे हैं। आप देखिए, ये एक छोटा सा खेत है, ये नया खेत है, ये सब सिर्फ पाँच छह साल पुराने हैं। आपको एक ऐसे खेत जाना चाहिए जो 10-15 साल पुराना हो। आप देखेंगे कि पानी का स्तर ऊपर आ गया है, मिट्टी की जैविक सामग्री बढ़ गई है, भोजन में पोषक तत्व का स्तर काफी बढ़ गया है, उन्हें बाजार में काफी बेहतर कीमत मिल रही है और सबसे बढ़कर किसान 300 से 800 प्रतिशत अधिक पैसे कमा रहा है।
सद्गुरु जी, मेरा एक सवाल है। आ, ऐसा हुआ करता था, मैं कह रहा हूं कि जैविक पदार्थ आठ से दस प्रतिशत होना चाहिए था और हमने अपने तरीकों से इसे घटाकर तीन से चार प्रतिशत कर दिया है।
नहीं नहीं, तीन प्रतिशत नहीं, चार प्रतिशत नहीं। भारत की मिट्टी के बासठ प्रतिशत हिस्से की जैविक सामग्री शून्य दशमलव पांच प्रतिशत से नीचे है।
आप खेती की धरती की बात कर रहे हैं या
खेती की धरती ये शून्य दशमलव पांच प्रतिशत से नीचे चला गया है, यानी कि हमारी जमीन रेगिस्तान बनने वाली है।
हमारे पास कितने साल हैं?
संयुक्त राष्ट्र के अनुसार पूरी दुनिया में केवल 60 से 80 फसलें और काटी जा सकती हैं, यानी अधिकतम 45 से 60 वर्ष के बीच का समय। 2045 तक ये उम्मीद की जा रही है कि हम अभी जितना भोजन पैदा कर रहे हैं उससे 40 प्रतिशत कम भोजन पैदा करेंगे और हमारी आबादी 9 अरब से अधिक होगी, 9.2 अरब।
ये ऐसी दुनिया नहीं है जिसमें आप रहना चाहेंगे। आपके दो बच्चे हैं, वो ऐसी दुनिया में होंगे अगर आप इसे अभी नहीं बदलते हैं तो।
पर सवाल ये था कि 200 साल पहले या 300 साल पहले क्या जैविक सामग्री खेती के लिए ठीक थी?
देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ, इतना पहले भी नहीं, बस 50-60 साल पहले भी इस देश में पेड़ों और जानवरों के बिना कोई खेत नहीं था। अब पेड़ नहीं है, जानवर भी नहीं है।
मेरा सवाल यही है, अगर हर कोई ये जान जाए तो ये ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा।
वो जानते थे, ऐसा नहीं है कि वो नहीं जानते, वो जानते थे।
वो जानते थे,
अब हम भूल गए हैं।
पर हम क्यों भूल गए हैं? अगर ये बेहतर तरीका है तो
देखिए, ये कुछ ऐसा है कि आप अच्छा खाना खा रहे हैं और आपकी तबीयत अच्छी है। डॉक्टर आपकी जांच करते हैं और कहते हैं कि आप में कैल्शियम की कमी है, आप में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है, आप में आयरन की कमी है और आपको एक महीने, दो महीने या छः महीने के लिए तीन गोलियां देता है। आपने ये गोलियां ली और आपको वाकई अच्छा लगा। तब आपने तय किया कि मुझे वाकई भोजन की ज़रूरत नहीं है, मुझे सिर्फ गोलियां ज़्यादा लेने की ज़रूरत है। मैं तीन के बजाय तीस गोलियां लूंगा। हमने ज़मीन के साथ यही किया है। हमने थोड़ी खाद डाली, ज़बरदस्त फसल हुई। हमने सोचा बात बन गई और किसानों को इसी तरह से सलाह दी गई।
क्या आपको लगता है ये हरित क्रांति के दौरान हुआ था?
हाँ, ऐसा हुआ था, पर हमें इसे समझकर इसकी सराहना भी करनी चाहिए कि ऐसा क्यों किया गया था। देखिए, भारत एक ऐसा देश था जो अकाल से पीड़ित था, लाखों लोग मरते थे।
हाँ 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 हम गेहूं का आयात करते थे।
इतना ही नहीं, हर दूसरे साल अकाल पड़ता था। ठीक, तो अकाल का मतलब 1942 के अकाल में 30 लाख से ज्यादा लोग मारे गए। तो यही इस देश की सच्चाई हुआ करती थी। उसकी भरपाई करने के लिए, किसी तरह उसे पाटने के लिए हमने हरित क्रांति अपना ली। तो ये ऐसा है कि आप अस्वस्थ हैं, आपने कुछ गोलियां ली और आप ठीक हो गए, पर तब आपको अपने पोषण में सुधार करना चाहिए था। पर आपने ये सोचकर सिर्फ गोलियां लेना शुरू कर दिया कि इससे आप अच्छे रहेंगे। वही गोलियां अब सबको बीमार कर रही हैं। तो हम खाद के खिलाफ नहीं हैं, हम कीटनाशक के खिलाफ नहीं हैं, हम किसी चीज के खिलाफ नहीं हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि मिट्टी में जैविक सामग्री होनी चाहिए, क्योंकि पहली बात यह है कि अभी हम अजन्मे बच्चे की मिट्टी खा रहे हैं, हम भविष्य की मिट्टी खा रहे हैं। तो इसमें जीवन को वापस लाना सबसे महत्वपूर्ण बात है।
मैंने कहीं पढ़ा कि बेहतर नहीं तो आपको कम से कम धरती को वैसा छोड़ना चाहिए।
कम से कम वैसी जैसी हमें मिली थी।
ये हमें मिली थी या हमने इसे अपने पूर्वजों से प्राप्त किया था, पर हम धरती को तबाह कर रहे हैं और फिर उसे बच्चों को दे रहे हैं।
हम जबरदस्त तबाह कर रहे हैं। मैं कह रहा हूं, बस सोचिए, बस कल्पना करें। आप कहाँ रहते हैं? मुंबई?
नहीं, दिल्ली।
दिल्ली।
दिल्ली, कानपुर।
ठीक है, दिल्ली, कानपुर, जहां भी। मान लीजिए कि आपके शहर में दुकान में 40 प्रतिशत कम खाना मिल रहा है। ऐसा नहीं है कि आपके पास खरीदने के लिए पैसे नहीं है, पर खाना ही नहीं है। 40 प्रतिशत कम खाना, यानी कि 40 प्रतिशत लोग पर्याप्त भोजन नहीं खा रहे हैं या उनके पास खाने के लिए भोजन नहीं है। आपको क्या लगता है आपके शहर का क्या होगा?
सब अस्त व्यस्त होगा।
आप कैसी अस्त व्यस्तता की कल्पना कर रहे हैं?
गरीब मर जाएँगे, उन्हें खाना नहीं मिलेगा।
वाकई आपको लगता है कि वो मर जाएँगे? नहीं नहीं, जब वो आपके जैसे खाते पीते आदमी को देखेंगे तो वो आपको मार डालेंगे। ये उस तरह से नहीं होगा। भूखे आदमी की कोई सभ्यता नहीं होती, कोई नैतिकता नहीं होती, उसमें कोई मानवता नहीं बची होती, है ना? हम दुनिया को उस दिशा में धकेल देंगे। आज संयुक्त राष्ट्र की एजेंसियाँ भविष्यवाणी कर रही हैं कि 2035 तक दुनिया में दर्जनों गृह युद्ध होंगे। क्या हम ऐसी दुनिया बनाना चाहते हैं? पर अगर हम अभी कार्रवाई करते हैं तो हम इसे अगले 12 से 15 वर्ष के समय में पलट सकते हैं।
एक और सवाल, मैं बारिश का पानी बचाने के प्रोजेक्ट पर काम कर रहा था। मैं कुछ शहरों में जल बोर्डों के साथ घूमा, पर फिर समस्याएँ हैं सद्गुरु। देखिए, मेरे वीडियो को 25 से 30 साल की उम्र के लोग देखते हैं। अब मैं उन्हें जो सबसे अच्छा समाधान दे सकता हूँ, उसमें उन्हें अपनी छत पर बारिश का पानी बचाने के लिए प्रणाली बनाने के लिए 50 से पचपन हजार रुपए खर्च करने पड़ रहे थे ताकि पानी बचाया जा सके। पर फिर वे कह रहे हैं हमारे पास खर्च करने के लिए पचास हजार रुपए नहीं है। यह असफल इसलिए होता है, हम एक वीडियो बनाते हैं जिसे लोग देखते भी हैं। हाँ, एक समस्या है, वो कहेंगे सद्गुरु जी सही कह रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, मैं कभी ऐसे, मैं ऐसे समाधान कभी नहीं देता। मैं कह रहा हूँ, ये किसान के लिए पर्यावरण से जुड़ी योजना नहीं है। किसानों के लिए तो ये एक आर्थिक योजना है, पर इसका पर्यावरण पर असर होगा। तो पर्यावरण से जुड़ा हमारा हर काम ऐसा ही होता है, वो एक आर्थिक योजना होती है, क्योंकि अगर वो एक आर्थिक योजना नहीं होगी तो वैसे भी सफल नहीं होगी, ठीक? उन्हें इससे पैसे मिलने चाहिए, तभी ये सफल होगा और तभी ये टिकेगा। ठीक है, भले ही मेरे पास पचास हजार हो, पचपन हजार या एक लाख रुपए, मैंने आज पैसे खर्च कर दिया, क्या मैं हर साल पैसे खर्च करूँगा? नहीं।
It can only sustain if this becomes economically very good for me, isn't it?
ये तभी टिक सकता है जब ये मेरे लिए आर्थिक रूप से बहुत अच्छा हो, है ना? तो ये अर्थव्यवस्था और परिस्थिति को साथ लाने की बात है, वरना सफलता बिल्कुल भी नहीं मिलेगी।
तो आप कह रहे हैं कि जो किसान जमीन पर हैं, अपने खेतों में काम कर रहे हैं, उन्हें ये बदलाव लाना चाहिए या सरकार की नीति में बदलाव आना चाहिए?
नहीं नहीं नहीं, नीति में बदलाव होना ही है, क्योंकि देखिए आज ये खेत अच्छा है, ये लोगों की एक पीढ़ी है, क्योंकि हमने उनके साथ काम किया है, उन्होंने अपने खेत को ऐसा बना लिया है। पर मान लीजिए कि अगली पीढ़ी आती है, शायद वो कुछ और ही करने लगे। उदाहरण के लिए आप एक उदाहरण देखें, जैसे आप दिल्ली में रहते हैं। नई दिल्ली एक तरीके से बनाई गई है कि अगर आपके पास दस हजार वर्ग फुट जमीन है तो आप दस हजार वर्ग फुट की इमारत नहीं बना सकते। आप छह सात हजार पर निर्माण कर सकते हैं, अपने और अपने पड़ोसी के लिए कुछ जगह छोड़कर। ये कानून है, आप ऐसा नहीं कर सकते। अगर आप और ज्यादा बनाएँगे तो वो आएँगे और उसे नीचे गिरा देंगे। पर बस पुरानी दिल्ली जाकर देखिए, खिड़की जैसी कोई चीज ही नहीं होती।
उसी दरवाजे से अंदर और उसी से बाहर, सभी तरफ़ घर बने हुए हैं। वहाँ खिड़की की कोई संभावना ही नहीं है, ठीक है? क्या यह इमारत बनाने का तरीका है? ऐसा तब हुआ जब कोई कानून नहीं था। तो अभी अगर आपके पास 25 एकड़ ज़मीन है तो आप उसके एक एक इंच पर जुताई कर सकते हैं और अगले 10-15 साल में उस मिट्टी को रेत बना सकते हैं। कोई भी आपसे यह नहीं पूछेगा कि आप ये तबाही क्यों मचा रहे हैं, क्योंकि कोई कानून नहीं है। हमें एक कानून की ज़रूरत है कि अगर आपके पास खेती की धरती है तो उसमें कम से कम तीन से छह प्रतिशत जैविक तत्व हों, ताकि मिट्टी जीवित रहे। अगर आप अच्छे से नहीं जीते हैं तो ये आपके ऊपर है, पर आप आने वाली पीढ़ियों से अभी से ही जीवन नहीं छीन सकते, क्योंकि जब मिट्टी ही खत्म हो जाएगी तो जीवन नहीं बचेगा।
पर सद्गुरु जी, ऐसे में किसान कहेंगे कि कि उनकी कमाई पहले से भी कम हो जाएगी।
अरे मैं आपको बता रहा हूँ कि वो 300 से 800 प्रतिशत ज़्यादा कमाने लगे हैं। ये गलत शिक्षा है जो हमने उन्हें दी है है ना? मुझे बताएँ कि अगर मिट्टी समृद्ध हो तो आप कम कमाएँगे या ज़्यादा?
ज़्यादा।
अगर मिट्टी उपजाऊ है तो क्या आप आत्महत्या करेंगे?
नो।
भारत में तीन लाख किसान आत्महत्या कर चुके हैं। अगर मिट्टी उपजाऊ होती, भले ही उनके पास पैसा ना हो, अगर वो अपने और अपने परिवार के लिए भोजन उगा सकते तो क्या वो खुद को मार डालते? फिर हम इस पर ध्यान क्यों नहीं दे रहे हैं? आज अमेरिका में पिछले बारह वर्षों में पचास प्रतिशत किसानों ने एक भी डॉलर नहीं कमाया है, ठीक? और सभी पेशों में सबसे अधिक आत्महत्या दर किसानों के समुदाय में है। यह सिर्फ़ भारत में ही नहीं है। ऐसा इसलिए है क्योंकि मिट्टी में ताकत नहीं बची है। आपका खर्च बढ़ता जा रहा है क्योंकि हर साल आपको फर्टिलाइज़र और बाकी सभी चीज़ों की खुराक बढ़ाते रहना पड़ता है, तो लागत हर साल बढ़ती जा रही है। वो इसे सहन नहीं कर पा रहे हैं। वरना अगर आप भोजन की कीमतों को बढ़ाएँगे तो दूसरे लोग शिकायत करेंगे क्योंकि महँगाई को वो संभाल नहीं पाएँगे। तो महत्वपूर्ण बात यह है कि मिट्टी उपजाऊ होनी चाहिए, मिट्टी जीवित होनी चाहिए, क्योंकि ऊपरी 12 से 15 इंच की मिट्टी से इस धरती के सत्तासी प्रतिशत प्राणियों का जीवन चलता है। जब आप पैदा होते हैं तो आप मिट्टी से बाहर आते हैं, जब आप जीते हैं तो आप मिट्टी से खाते हैं, जब आप मर जाते हैं तो आप इसमें वापस चले जाते हैं। ये पूरे ब्रह्मांड की एकमात्र जादुई जगह है, सिर्फ़ धरती की नहीं, जहाँ अगर आप मृत्यु डालते हैं तो वो जीवन पैदा करती है। मुझे ऐसी ही कोई दूसरी जगह बताएँ। आइए इसे संभव बनाएँ, मिट्टी बचाओ।
पर इसमें कम से कम दो से तीन साल का बीच का समय लगेगा, जिस दौरान किसान कम कमाएँगे, क्योंकि अगली फ़सल से ही वो तुरंत अधिक कमाने लगेंगे।
नहीं नहीं, क्यों? आप क्यों? देखिए, क्योंकि ये आपके दिमाग में अटका हुआ है कि आपको जैविक खेती करनी चाहिए। ये जैविक खेती शहरी लोगों द्वारा किया गया एक अपराध है।
तो जैविक खेती के बारे में बात करते हैं, क्योंकि हम जैविक खाद्य पदार्थ खरीदने के लिए काफ़ी
No, no.
नहीं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि ये अच्छा नहीं है।
पैसे देते हैं।
मैं कह रहा हूँ कि आपने कभी ज़मीन पर काम ही नहीं किया है तो अचानक आप जैविक खेती की घोषणा कर देते हैं। अभी अगर पूरा देश जैविक खेती करने लगता है, बिना खाद के, बिना कीटनाशक के, बिना उन चीज़ों के, तो हमारा भोजन उत्पादन अभी का सिर्फ़ 25 प्रतिशत रह जाएगा। आपको क्या लगता है कि इससे कितने लोग मरेंगे?
सद्गुरु, मैं ठीक यही पूछना चाहती हूँ कि ये बदलाव कैसे लाया जाए।
मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहले इससे जुड़ी पॉलिसी बनाएँ। अगर आप, जैसे कि शहर में कानून है, अगर आप एक घर बनाते हैं तो उसमें इतना वेंटिलेशन होना चाहिए, इतनी जगह वगैरह। इसी तरह अगर आपके पास खेती की भूमि है तो कम से कम तीन से छह प्रतिशत जैविक सामग्री होनी चाहिए। अगर ऐसा है तो आप खेती के लिए कुछ मात्रा में रसायनों वगैरह का उपयोग करेंगे। पर अगर आप जैविक सामग्री को छह प्रतिशत से आठ प्रतिशत या दस प्रतिशत तक बढ़ाते हैं तो आपकी फर्टिलाइजर की जरूरत कम हो जाएगी, आपकी लागत कम हो जाएगी। इस तरह से मिट्टी को फिर से उपजाऊ बनाने में आपको दो तीन साल लग सकते हैं, पर इसकी बहुत जल्दी भरपाई की जा सकती है। एक साल के अंदर ऐसा किया जा सकता है। अगर सरकार मिट्टी को उपजाऊ बनाने के लिए कुछ सब्सिडी देने को तैयार हो तो। आप समझे? तमिलनाडु में देखें, हमने पिछले 24-25 वर्षों में इसे बढ़ावा दिया है। मैं किसानों को बताता हूँ कि आपकी 10 प्रतिशत जमीन पर पेड़ होने चाहिए जो बाकी के 90 प्रतिशत को पत्ते प्रदान करेगी। अगर आप उस 10 प्रतिशत का निवेश नहीं करते हैं तो सब कुछ मर जाएगा। अब अगर आप उस 10 प्रतिशत का निवेश करते हैं तो आपको लगता है कि आप कम कमाएँगे? नहीं, बाकी के 90 प्रतिशत में आप पूरे 100 प्रतिशत से जितना कमा रहे थे उससे कहीं अधिक कमाएँगे। पर हम ये नहीं कह रहे हैं कि फर्टिलाइजर का प्रयोग ना करें। जैसे जैसे मिट्टी उपजाऊ होते जाएगी, फर्टिलाइजर का उपयोग अपने आप कम होता जाएगा। तो हम किसी चीज के खिलाफ नहीं हैं, ठीक है? ये फर्टिलाइजर का प्रयोग रोकने के बारे में नहीं है। ये ऐसी बातें हैं जो शहरी लोग कहते हैं जिन्होंने खुद कभी खेती नहीं की है।
Farming is a heartbreaking job.
खेती एक दिल तोड़ने वाला काम है, अगर जरूरी लागत का सामान ना हो तो। देखिए, आपको खेती ऐसी नहीं करनी चाहिए जैसे कि ये किसी प्रकार की फिलॉसफी या धर्म हो। ये ऐसी चीज नहीं है जिसमें विश्वास किया जाए। बात इसका व्यावहारिक या प्रैक्टिकल समाधान निकालने की है। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि सोने का अंडा देने वाली मुर्गी को मत काटें। अगर मैं आसान भाषा में कहूं तो अंडों के आने का इंतजार करें।
पर आपने जो समय सीमाएँ बताई हैं ये सुनकर डर लगता है।
देखिए, अभी हम यूएनसीसीडी के साथ साझेदारी कर रहे हैं।
2035 में रेगिस्तान होगा।
वो एक एजेंसी है, धरती को रेगिस्तान बनने से रोकने वाली संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी। मिट्टी का रेत बनना इस समय धरती की सबसे बड़ी समस्या है। कोई इस बारे में बात नहीं कर रहा है क्योंकि इससे पैसा नहीं मिलता। हर कोई जीवाश्म ईंधन, ऑटोमोबाइल, कोयला, ये वो की बातें कर रहा है क्योंकि अगर आप उन उद्योगों पर चोट करते हैं तो डॉलर मिलते हैं। यहाँ किसी को चोट करने की बात नहीं है। इसे संभव करने के लिए आपको अपना जीवन लगाना पड़ेगा। तमिलनाडु और कर्नाटक में एक लाख पच्चीस हजार किसानों को पेड़ों पर आधारित खेती में ले जाने के लिए हमारे जीवन के 25 वर्ष लगे हैं।
बिना किसी इनाम के।
ऐसा नहीं है कि कोई इनाम नहीं है।
नहीं, वॉलंटियर्स के लिए।
नहीं, वो इनाम की तलाश में नहीं है, वो बस ऐसा करना चाहते हैं।
इनाम क्या है? हम जीवित हैं और हम खुश हैं, यही इनाम है। जीवन में और क्या इनाम होता है? आपको ताज चाहिए? ये पहनने में बहुत असुविधाजनक है, बस इतना जान लें। क्या आप अपने सिर पर धातु के घेरे की कल्पना कर सकते हैं?
हमारे पुराणों में ये चीज़ देखकर मुझे हमेशा आश्चर्य होता था।
ये पहनने के लिए एक भयानक चीज़ है।
वहाँ बताया गया है कि वो सोने का होता है।
देखिए, अभी आपने हेलमेट पहना हुआ है, ये काफ़ी गद्दीदार है, पर यह भी आपको थोड़ी देर के बाद ही परेशान करने लगता है। बस एक धातु का घेरा, धातु के घेरे को आप अपने सिर पर रखें और घूमें, वो सबसे बेवकूफ़ी का काम है। तो हम ताज की तलाश में नहीं हैं। ये जीवन से भरपूर और ऊर्जा से भरपूर है। ज़मीन को ऐसा ही होना चाहिए।
सद्गुरु जी, आप इतनी रिसर्च कैसे करते हैं? क्या आप पढ़ते हैं?
नहीं नहीं, मैं कोई रिसर्च नहीं करता।
आपके पास बहुत, आप आध्यात्मिक जीवन के बारे में आपकी बातें नहीं कर रहा हूँ, पर ये मिट्टी, पेड़,
मुझे मिट्टी की जानकारी इसीलिए है क्योंकि मैंने इस धरती पर साढ़े छह दशक बिताए हैं। बाकी लोग इस धरती पर नहीं रहते हैं, वो अपने सिर में रहते हैं। मेरे सिर में कुछ भी नहीं है, इसीलिए मैं धरती पर रहता हूँ। मैं एक कीड़े की तरह हूँ। आप एक कीड़े से पूछें, वो जानता है कि मिट्टी की स्थिति क्या है है ना? क्या आपको लगता है कि इस मिट्टी का एक कीड़ा एक वैज्ञानिक से ज़्यादा मिट्टी के बारे में जानता है?
पर वो हमें बता नहीं सकता।
यह कीड़ा बोल सकता है, बस इतना ही फ़र्क है। वो कीड़ा भी बोलता है, पर आप उसकी भाषा नहीं समझ रहे हैं।
पर यह देखना अजीब है कि जिससे हमारे जीवन और हमारे बच्चों पर असर हो रहा है, उस पर हम, क्योंकि कोई भी, जब मैंने इस बारे में सुना, मैं स्वामी जी से बात कर रहा था, उन्होंने मुझे सब कुछ बताया। मिट्टी रेत बन जाएगी और अगर मिट्टी में कोई पोषण नहीं होगा तो फलों और सब्जियों में पोषण नहीं होगा।
देखिए, पोषण न के बराबर है। देखिए, अभी अमेरिका में सलाद खाने का चलन है।
भारत में भी मैं सलाद खाता हूँ।
ठीक है, आप आप सलाद खाते हैं, पर लगता है आप भैंस खाते हैं। तो कैलिफ़ोर्निया में ये बहुत ज़्यादा फैशनेबल है। पर एक महत्वपूर्ण चीज़, ये एकमात्र ऐसी चीज़ है जिसका अध्ययन किया गया है। अगर दूसरी चीज़ों की स्टडी हो तो सब सामने आ जाएगा। उदाहरण के लिए सलाद पत्ता। सौ साल पहले के पोषण के मुकाबले आज इसमें सिर्फ़ 10 प्रतिशत पोषण है। 1920 में अगर आपने इसे खाया होता तो आपको जो मिलता, आज आपको उसका 90 प्रतिशत कम मिल रहा है। आप कचरा खा रहे हैं। हमने अपने भोजन के साथ यही किया है। 1920 में अगर आपने एक संतरा खाया होता तो आज उतना पोषण पाने के लिए आपको आठ संतरे खाने होंगे। क्या आप आठ संतरे खा सकते हैं? आप भी नहीं खा सकते।
फिर तो 1920 में लोग भूखे मर रहे होंगे। आप नहीं खा सकते। आप उतना ही खा सकते हैं जितनी आपके पेट में जगह है।
नहीं, अगर खाना पोषण से भरपूर हो तो आपको ज़्यादा खाने की ज़रूरत नहीं होगी। फ़िलहाल लोग जितना खाना चाहिए उससे कहीं ज़्यादा खा रहे हैं क्योंकि भोजन में पोषण की कमी है।
मुझे लगा ऐसा इसलिए है क्योंकि भूख मिटाने के लिए उन्हें ज़्यादा खाना पड़ता है।
नहीं नहीं, वो चीज़ भी है। देखिए 1920 में लोग जितनी गतिविधि, शारीरिक गतिविधि कर रहे थे और अब आप जितनी गतिविधि कर रहे हैं, ये 10 प्रतिशत भी नहीं है। सब कुछ अपने शरीर से करना पड़ता था, ठीक है?
अब हमारे पास मशीनें हैं।
तो ऐसे सोच सकते हैं, पेट्रोल की तरह है, यानी आप 100 ऑक्टेन वाले पेट्रोल का इस्तेमाल करते हैं या 50 ऑक्टेन वाले पेट्रोल का।
Uh, it's a big difference
इससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है।
तो मैं आपको एक किस्सा सुनाती हूँ सद्‌गुरु। एक दिन मैं किसी दूसरे कप्तान के साथ उड़ रही थी।
ओ, आप भी एक पायलट हैं।
हाँ, मैं एक पायलट भी हूँ। मैं इंडिगो एयरलाइंस में हूँ। तो उन्होंने मुझे आपके बारे में बताया और एक दिन मैं लेओवर पर थी और फिर मैंने वाकई ईशा क्रिया करने की कोशिश की। हालाँकि मैं उसमें असफल रही, पर हाँ, फिर मैंने आपकी वीडियोस और विचारधारा को फॉलो करना शुरू कर दिया।
अरे, मेरी कोई विचारधारा नहीं है, बस जीवन की समझ है।
पर हाँ, जैसे मेरे पापा हर बार मुझसे यही कहते हैं, देखिए जैसे एक बच्चे को एक टीचर की ज़रूरत होती है राह दिखाने के लिए, मेरे पिता ने मुझसे कहा कि सीखने के लिए किसी की ज़रूरत होती है, जैसे मेरे लिए ये आप हैं।
देखिए, हवाई जहाज़ उड़ाना ये कितनी सरल सी बात है। अगर आप इसे खींचेंगे तो ये उड़ने लगेगा, पर अगर कोई ट्रेनर नहीं होता तो आपको लगता है कि आप सीख पाते, आप शायद मर चुके होते।
Isn't it?
बिल्कुल, मेरे पिता मुझसे यही कहते हैं।
अगर आप किसी भी अनजान इलाके में कदम रखना चाहते हैं,
सद्‌गुरु जी, एक सवाल है, इतने सारे लोग आपको फॉलो करते हैं, आप एक ट्रेनर हैं जो उन्हें रास्ता दिखाते हैं, आपको ये रास्ता किसने दिखाया?
मैंने आपसे कहा ना, मैं एक कीड़ा रहा हूँ। मैंने इस धरती पर रहकर जीवन को भीतर उतारा है।
नहीं, पर मैंने इनके काफ़ी सारे वीडियो देखे हैं, ये इस सवाल का जवाब कभी नहीं देते, ये हमेशा।
क्या आपको लगता है कि मुझे किसी ने ट्रेनिंग दी है?
नहीं, मुझे नहीं पता, मैं बस पूछ रहा हूँ।
नहीं नहीं, बस मुझे देखकर बताएँ।
मुझे नहीं लगता, मुझे लगता है शायद आप एक खुले खुले पंछी की तरह हैं।
अरे, चिड़िया के पास छोटा सा दिमाग होता है, मुझे पंछी मत बोलो। हुँ?
Huh?
मेरे पास एक इंसानी दिमाग है।
कितना मीठा है।
Yep.
इस मिट्टी में सूक्ष्म जीव हैं, है ना? इसमें ज़्यादा पोषण है।
बिल्कुल इसमें है, सही में। वो साफ सुथरी दिखने वाली खेती की ज़मीन, वो रेखाएँ, वो अच्छी ज़मीनें नहीं हैं। दुर्भाग्य से हमने उन्हें उस तरह मशहूर किया है कि ज़मीन ऐसी दिखनी चाहिए। नहीं, ये ऐसी दिखनी चाहिए, वनस्पति से भरपूर।
Farmers living a quiet, nice life
अपने परिवार के साथ शांत अच्छा जीवन जीने वाले किसान, घर, परिवार, सब सेट, उनके दोनों बच्चे अब अच्छे पढ़े लिखे हैं, सब खेत से।
with a house, family settled, both his children are well-educated now, all from the farm.
पर सद्गुरु जी आप जानते हैं वो हरियाणा से है, एक किसान पृष्ठभूमि। पर सबसे बड़ी समस्या यह है कि हर कोई अपने बच्चों को शहरों में भेज रहा है। वो नहीं चाहते कि वे किसान बने।
दुर्भाग्य से ये सच है।
We have made some kind of a rudimentary survey.
हमने एक तरह का छोटा सर्वे किया है। दो प्रतिशत किसान भी नहीं चाहते कि उनके बच्चे किसान बने।
Not even two percent of the farmers want their children to become farmers. Well, if that is the thing, just imagine in twenty-five years if this generation comes, where is the food security for this country?
अगर ऐसी बात है तो सोचिए कि 25 साल बाद जब ये पीढ़ी गुजर जाएगी तो इस देश के लिए भोजन कौन पैदा करेगा?
क्या आप पूरे यूरोप में इसी बाइक से सवारी करेंगे?
Europe, I'm riding a T sixteen hundred.
यूरोप में मैं G T sixteen hundred चलाऊँगा। अरब देशों में मैं ये चलाऊँगा।
From Tel Aviv to Oman, I'm riding this.